आचार्य ShyamSundar Gautam ji महाराज द्वारा आयोजित कथाओं, भजनों और सत्संगों का श्रवण करने के लिए फेसबुक, यूट्यूब और इंस्टाग्राम पर फॉलो करें।
तो आज परिवार क्यों टूट रहे हैं? क्योंकि पत्नी को सेवा का भाव नहीं है। आज हर स्त्री पुरुष बनना चाहती है, ईगो प्रॉब्लम हो जाता है। आजकल हर कोई चाहता है जॉब, तो पत्नी भी जॉब कर रही है, पति भी जॉब कर रहा है। पति भी जॉब से आया, पत्नी भी आई, और पति ने पत्नी से पानी का गिलास मांगा, तो फिर पत्नी क्या सोचती है, अरे यही थोड़ा ही जॉब कर रहे हैं, मैं भी तो कर रही हूँ, मैं क्यों पिलाऊं पानी, इनको भी तो मुझे पिलाना चाहिए क्योंकि जॉब तो मैं भी कर रही हूँ। तो इस प्रकार से ईगो प्रॉब्लम हो जाता है, मैं क्यों खाना बनाऊं, जॉब तो मैं भी कर रही हूँ। इसलिए जहाँ रसोई बिगड़ी, शास्त्र कहता है आहार शुद्ध सत्य शुद्धि। आप ठीक है जॉब करो, जॉब के लिए शास्त्र क्या कहता है महिलाओं के लिए, उस विषय की ज़्यादा चर्चा आज के युग में तो मुझे नहीं करनी चाहिए, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा, जॉब तब ही करना जब उसका प्रभाव आपकी रसोई पर ना पड़ रहा हो, क्योंकि जब जॉब लगेगी तो आप फिर खाना बनाने वाली रख लेंगे, जब खाना बनाने वाली रख लेंगे और जो हमारे शरीर की ऊर्जा होती है वो अन्न में बहुत जल्दी प्रवेश करती है, इसलिए हर जगह का अन्न खाना निषेध बताया गया है। आपको मैं लॉजिक बताता हूँ, आपने देखा होगा ब्राह्मण रोटी सब्जी तो फिर भी खा लेता है, चावल जल्दी से नहीं खाता। क्यों? क्योंकि चावल एक जलीय अन्न है, चावल जल में होता है, और जैसे मैंने कहा जो जल होता है वो एनर्जी को अधिक मात्रा में अपने अंदर ग्रहण कर लेता है। तो चावल तो होता ही पानी में, पानी के बिना चावल होगा नहीं। और जो लिक्विड चीज़ें होती हैं, चंद्रमा मनसो जातः, जो चंद्रमा होता है वो मन का प्रतीक होता है। चंद्रमा हमेशा लिक्विड चीज़ों पर हलचल पैदा करता है। जैसे कि समुद्र कितना गंभीर होता है, लेकिन आपने देखा होगा पूर्णिमा आदि में समुद्र चंद्रमा के कारण इतने विशाल समुद्र में भी ज्वार भाटा आ जाता है। तो किसने किया? चंद्रमा के प्रभाव से। तो चंद्रमा जलीय तत्वों पर अपना असर छोड़ता है, विचलित करता है। तो चावल भी क्या है? जलीय तत्व है। इसलिए जो हमारे घर के संस्कार होते हैं वो अन्न में वास करते हैं, लेकिन चावल जलीय तत्व होने के कारण हमारे घर का की जो एनर्जी है, ऊर्जा है, वो चावल में बहुत अधिक मात्रा में वास करती है। इसलिए अन्न का संस्कार तो फिर भी अगर खा लिया तो दोष कम आएगा, लेकिन चावल में अधिक मात्रा है, क्या पता उस घर का कैसा वातावरण है, भजनानंदी है कि नहीं है, घर में कहीं क्लेश तो नहीं है, द्वेष तो नहीं है, कैसे आचार हैं उस घर के, कैसे विचार हैं, और वो चावल में बैठे हैं, चावल खा लिया तो वो बहुत अधिक मात्रा में आपके मन को प्रभावित कर सकता है। इसलिए चावल का निषेध किया जाता है।
और आपने देखा होगा, अब गढ़वाल क्षेत्र में तो देवी देवता बहुत आते हैं, तो आप देवियों को क्या लेके जाते हो? दाल दिखाते हो कि दाल दिखानी थी जरा देख दो, या गेहूं दिखाते हो कि जरा गेहूं देखना ये थोड़ा कष्ट हो रहा है? क्या दिखाते हो? जोर से बोलो। चावल। शायद हो सकता है देखने वाले को भी इस बात का ना पता हो, और कई माताओं को देवियां आती होंगी, लेकिन उसका लॉजिक मैं यहाँ से बता रहा हूँ, क्योंकि चावल जब उसके स्पर्श से आता है तो उसकी पूरे घर वातावरण, उसकी ऊर्जा क्या चल रहा है, बहुत सूक्ष्म विज्ञान है ये, और वो सारी एनर्जी को चावल लिए बैठता है। इसलिए जो भगवान की कृपा से, भगवान की शक्ति से जो देवी या जो भी कोई शक्ति है, जब वो उस चावल को देखती है तो उसको उसके विषय में अधिक मात्रा में पता चल जाता है। इसलिए आपने देखा होगा रात को सिराने में चावल रख के उसको अगले दिन लेकर आओ, ऐसा भी कई लोग कहते हैं, क्योंकि रात भर आपसे कनेक्टिविटी रहेगी तो ऊर्जा अधिक मात्रा में उसमें विचरण करेगी। ये ऐसे विज्ञान है, अर्थात हमारे जो आज विज्ञान भी नहीं जानता उससे भी अधिक सूक्ष्म विज्ञान यहाँ भरा पड़ा है। और तो छोड़ो, हमारे जो ये वस्त्र हैं इसको सूंघ कर भी पूरा घर की डिटेल बताई जा सकती है। वो शक्ति हर किसी के पास नहीं होती, कुछ पूर्वजनों के भी। क्योंकि मैं एक बार मध्य प्रदेश में कथा कर रहा था तो किसी ने मुझे बताया कि वहाँ पर कोई है वो वस्त्रों को सूंघ के घर के बारे में बता देते हैं। तो मैं इसलिए वहाँ नहीं गया कि मुझे भी अपने भविष्य जानने की इच्छा थी, क्योंकि हमारा भविष्य तो ठाकुर जी के हाथ है, लेकिन मैं इसलिए गया कि वो विज्ञान मैं भी जाकर देखूं। तो आपको आश्चर्य होगा, होशंगाबाद मध्य प्रदेश पिपरिया नाम की जगह है, वहाँ मैं गया तो उन्होंने मेरा दुपट्टा मांगा और दुपट्टा मांगकर ऐसे सूंघा दो चार बार और उन्होंने 20 साल पहले का बता दिया और वर्तमान में क्या चल रहा है सही बता दिया। और जब भूत और वर्तमान सही बताया तो आगे का जो बताया वो भी सही ही बताया होगा। प्रेम से कहिए हर हर महादेव। तो इस प्रकार इसलिए भोजन आदि के लिए यत्र तत्र मना किया जाता है। तो मैं निवेदन यही कर रहा था कि अगर आप जॉब कर रहे हैं अच्छी बात है, लेकिन आपकी रसोई में अगर कोई दूसरा प्रवेश कर रहा है तो उसकी सारी ऊर्जा आपकी सब्जी में, दाल में। घर का खाना अच्छा होता है कि होटल का? टेस्ट की बात करें तो होटल का अच्छा होता है, लेकिन फिर भी आप होटल का खाना रोज नहीं खा सकते। कारण क्या है? उसके पीछे कारण यही है, क्योंकि होटल के खाने में एक ज्ञान तो बहुत है, नॉलेज तो बहुत अच्छी है, आपसे ज़्यादा नॉलेज किसको है? होटल वाले को। होटल मैनेजमेंट किया है उसने।
कैसे क्या कितना उबालना है, कौन से मसाले कब डालने हैं जिससे उसकी खुशबू बनी रहे, आपसे ज़्यादा जानता है। उसने पूरी स्टडी की है। उसके बाद भी होटल का खाना आप रोज़ क्यों नहीं खा सकते? क्यों एक व्यक्ति प्रतिदिन अपने घर से सुबह नाश्ते के साथ ही दिन का खाना भी पत्नी बांध देती है टिफ़िन में, और 5 घंटे का बासी खाना वो दिन में खाना स्वीकार करता है, लेकिन वो बगल में बढ़िया होटल है। कई लोग तो कंपनी वाले फ्री में भी देते हैं कि चलो होटल का पैसा हम देंगे, लेकिन फिर भी वो होटल का खाना रोज़ नहीं खा पाते। तो इसका मतलब कुछ तो है। क्या है? भाव, विचार। होटल के खाने में ज्ञान तो बहुत है कैसे बनना चाहिए, लेकिन होटल वाले के लिए आप ओनली कस्टमर हो, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। कस्टमर होने के कारण बनाते हुए उसके अंदर कोई भावना नहीं है, कोई सद्भाव नहीं है, उसको तो पैसे चाहिए। इसलिए उसमें विचारों की कमी होने के कारण, भाव की कमी होने के कारण, श्रद्धा की कमी होने के कारण टेस्टी होने के बाद भी आप होटल का खाना प्रतिदिन नहीं खा सकते। लेकिन घर के खाने में जो माँ के हाथ का बना है, जो पत्नी के हाथ का बना है, उसमें भाव है, बच्चे आने वाले हैं, इसको वो उसी के लिए तो सोचती है आज क्या सब्जी बनाऊं, आज क्या करूं, ये करूं, 24 घंटा उन्हीं के लिए सोचती है। कढ़ाई चढ़ाने में भी भाव है, करछी ढूंढने में भी भाव है, सब्जी काटने में भी भाव है, मसाला डालने में भी भाव है, घुमाने में भी भाव है। भाव ही भाव है, भाव का कहीं नहीं अभाव है, और उसी का तो प्रभाव है। यही स्त्री का स्वभाव है, और उसके कारण उसके शरीर की पूरी ऊर्जा उस दाल सब्जी चावल में प्रवेश कर जाती है। इसलिए पति अब 4 घंटे बासी भी सही, लेकिन सुबह ही दिन का खाना भी ले जाता है और 4 घंटे बासी खाने को तैयार है, होटल का नहीं खाएगा। बोलिए हर हर महादेव। झूठ तो नहीं कह रहे हम, बोलो हर हर महादेव। तो बोले कारेशु मंत्री करणेषु दासी। तो मैं निवेदन यही कर रहा था, जॉब तभी करना जब अपनी रसोई आप संभाल सको। अगर आपको लगे रसोई बिगड़ रही है तो फिर आपको जॉब करने से कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि उस अन्न से मन बनता है। अन्न का जो अंतिम चरण होता है उसका मन बनता है। उपनिषद कहते हैं जब हम अन्न खाते हैं, कुछ का मांस बनता है, कुछ का रक्त बनता है, कुछ से हड्डी बनती है, कुछ से तत्व बनता है, रज बनता है, वीर्य बनता है, और जो उसका अंतिम भाग होता है अन्न का, जो बिल्कुल फिल्टर वाला भाग होता है, उसका मन बनता है। अन्न बिगड़ गया तो आपके मन बिगड़ जाएंगे। अगर आपके अन्न में भाव नहीं होगा तो आपके बच्चे वो अन्न खाएंगे तो आपके बच्चों के अंदर भाव की परसेंटेज कम हो जाएगी। इसलिए भाव की परसेंटेज कम हो जाएगी तो आप कहोगे बेटा जरा एक गिलास पानी पिला, और वो फ़ोन देख रहा होगा, अभी पिलाता हूँ रुको।
15 मिनट हो गए, पता तो चलता नहीं व्हाट्सएप फेसबुक में टाइम का। अरे बेटा पानी मांगा था, अरे बस रुक जाओ, आज मदर डे है ना, जरा मदर डे के मैसेज सेंड कर रहा हूँ कि माता पिता की सेवा करनी चाहिए। वो फोन में माता पिता की सेवा कर रहा है, लेकिन वह माँ साक्षात पानी मांग रही है, उसे पानी नहीं दे रहा है, मैसेज फॉरवर्ड कर रहा है मदर्स डे, फादर्स डे। ये धरे के धरे रह जाएंगे। इसलिए पन्नियों का दूध पिलाने से हमारे बच्चे भी भाव रहित हो गए हैं। गाय के दूध में करुणा होती है। तो कार्येषु मंत्री करणेषु दासी भोज्येषु माता शयनेषु रंबा। पतिव्रता स्त्री के लक्षण, मंत्री की तरह सलाह दे, दासी की तरह, सेविका की तरह अपने पति का सेवा करे। करणेषु दासी भोज्येषु माता, भोजन कराते समय माँ की तरह, अजी आपने खाया कितना है, दो रोटी और खा लो ना, एक रोटी और खा लो ना, अच्छा एक और खा लो। भोज्येषु माता, माँ की तरह भोजन करावे। आजकल तो पत्नियां मैंने ऐसी भी देखी, पहले ही पूछते, अच्छा सुनो जी कितनी रोटी खाओगे, मैं उसी हिसाब से बनाऊंगी ना। और ऐसा हमने अपने बूढ़े बुजुर्गों से सुना है कि रोटी गिनकर बनाना ये भी दरिद्रता का सूचक होता है, इसलिए अंदाजे से बना दो, दो चार फालतू होंगी, न जाने कौन आ जाए मांगने के लिए। बिल्कुल नपी तुली तुला अन्न बनाने से कभी अन्नपूर्णा मैया प्रसन्न नहीं होती। अगर अन्न में हॉटकेस में 4 रोटी पड़ी हैं, कोई बात नहीं, अगर वो पड़ी रहेंगी तो गाय को दे दी जाएगी या किसी कुत्ते को दे दीजिए, अंतिम रोटी कुत्ते की होती है, अधिक होने पर किसी भी पशु को दी जा सकती है। लेकिन हॉटकेस में एक भी रोटी नहीं, क्योंकि गुणा भाग करके बनाया था और पड़ोसी का बच्चा है, कोई भी आ गया, जरा एक रोटी पड़ी है क्या, और अगर आपके मुंह से उस समय अगर ऐसा निकल गया कि नहीं है नहीं, तो ये बहुत बड़ा दरिद्रता का सूचक कहा गया है। इसलिए रोटी कभी गिनकर नहीं बनाएं, रोटी कभी उनसे किसी से पूछकर नहीं बनाएं, अधिक बनाएं, क्योंकि कई बार 4 रोटी की भूख है, सब्जी अधिक अच्छी बन जाती है तो 6 भी खा लेता है। कई बार 4 रोटी की भूख है, सब्जी थोड़ी अच्छी नहीं बनी, थोड़ा चटपटा कम है, तो 3 भी खा सकता है। तो गुणा भाग नहीं चलेगा आपका, ये भाव का विषय है माताओं।